माने भाई समय ऐसा है फिर किया वो काम किया, तो इसका मतलब तो फिर तो रचयिता और रचना में फर्क है ना। तो रचना मास्टर बन गई। तो बहुत बार बार बाबा ने आज फोकस किया है। चलो बाबा के शब्दों में सुनो। बारह पाँच मीठे बच्चे, और रिवाइज डेट है तीस ग्यारह ninety nine. Pass with honour बनने के लिए सर्व खजानों के खाते को जमा कर संपन्न बनो। सर्व खजानों के खाते को जमा कर संपन्न बनो। आज बाप दादा किस सभा को देख रहे हैं? आज की सभा में हर एक बच्चा हाईएस्ट और अविनाशी खजानों से रिचेस्ट है। दुनिया वाले कितने भी रिचेस्ट हो, लेकिन एक जन्म के लिए रिचेस्ट है। एक जन्म भी रिचेस्ट रहेगा या नहीं यह भी निश्चित नहीं है, हमेशा वैसा रहेगा भी नहीं, या समय पर वो रिचनेस काम भी आए ये भी जरूरी नहीं है। चाहे कितना भी रिचेस्ट इन वर्ल्ड हो, परंतु एक जन्म के लिए। और आप हो जो, कार्तिक भाई आगे आ जाओ, आप हो जो निश्चय और नशे से कहते हो कि हम अनेक जन्म रिचेस्ट है, क्योंकि आप सभी अविनाशी खजानों से संपन्न हो। आप सभी जानते हो कि हम अनेक जन्म रिचेस्ट है, क्योंकि आप क्योंकि आप जानते हो कि हम इस समय के पुरुषार्थ से क्यों हम अनेक जन्म रिचेस्ट है। देखो उसका रीजन, इस समय के पुरुषार्थ से एक दिन में भी बहुत कमाई करने वाले हैं। अभी अच्छा पुरुषार्थ किया, थोड़ा सा टेंशन दिया तो कितनी कमाई हो गई। श्रेष्ठ फीलिंग्स में रहना, श्रेष्ठ फीलिंग्स औरों की करवाना, ये कमाई है ना आत्मा के लिए। तो बाबा कह रहे हैं जानते हो ना, हिसाब जानते हो, गाया हुआ है, अनुभव है, एक कदम में पदम। तो एक दिन में बाप द्वारा, बाप की नॉलेज द्वारा, याद द्वारा हर कदम में पदम जमा जमा करते हो। जितनी कोई भी परिस्थिति आई, कितनी मेरी श्रेष्ठ फीलिंग रही उसमें, उतने मेरी कमाई हो गई। ये है अर्निंग।
जैसे आज बाबा ने बाद में कहा है, व्याधि आई, बीमारी आई और संकल्प चला बार बार। धीरज भाई आगे आ जाओ। तो संकल्प चला उस समय, व्याधि के समय, कि बहुत अच्छा, वाह वाह, यही चला है ना, बाबा ने तरीका बताया। तो क्या किया, कमाई जमा करी, बस ये तरीका है। तो जानते हो एक दिन में आप कितनी कमाई करते हो? तो एक दिन में बाप द्वारा, बाप की नॉलेज द्वारा, याद द्वारा हर कदम में पदम जमा होते हैं। तो सारे दिन में जितने भी कदम याद में उठाते हो उतने पदम जमा होते हो। याद में जितने कदम जमा करते हो उतना पदम, कदम उठाते हो उतना पदम। कितना अच्छा इक्वेशन बाबा ने दिया। तो ऐसा कमाई करने वाला, खजाना जमा करने वाला विश्व में कोई होगा? वह है, पूछ रहे बाबा। विश्व में चक्कर लगाओ, लगा कर आओ, सिवाय आपके इतना जमा कोई कर ही नहीं सकता। याद में और नॉलेज के द्वारा जो भी कदम उठाया उसमें पदम, उसमें कमाई। एक तो कमाई प्लस मल्टीप्लिकेशन, दोनों बातें। तो इसलिए बाप कहते श्रेष्ठ स्मृति में रहो कि हम आत्माओं का भाग्य परम आत्मा द्वारा ऐसा श्रेष्ठ बना है। अपने खजाने को जानते हो ना? कौन कौन से खजाने हैं याद है ना सबको? हम्म, समय, संकल्प, श्वास, संबंध, गुण, शक्ति, ज्ञान, आठ खजाने। खुशी का खजाना, हाँ, खुशी और दुआ, खुशी का खजाना, दुआओं का खजाना, ये सब खजाने हैं। और जहाँ ज- ये खजाने पावरफुल है तो चाहे बाहर के खजाने नहीं भी हो, वो पावरफुल हो जाते हैं। तो आप जानते हो ना, समय के खजाने को भी जानते हो कि इस संगम युग का समय कितना श्रेष्ठ है। देखो समय ऐसा ट्रेजर, मनुष्य ये जानते हैं समय वैल्यूबल है, समय अ, मतलब बहुत टाइम कम है, बहुत बिजी है, ये है समय। समय ऐसा ट्रेजर, ट्रेजर मतलब इतनी उसकी वैल्यू करना, जिसको बाबा कहते एक संकल्प भी वेस्ट किया मतलब कितना समय वेस्ट किया, इसको कहेंगे समय वैल्यूबल है। खाली ये कह देना समय वैल्यूबल है तो कोई वो थोड़ी हुआ, और टाइम वेस्ट कर रहे हैं, आधा आधा घंटा वही सेम न्यूज में देखते जा रहे हैं और कहते समय बहुत कीमती है, वो कैसे हो सकता है? मैच नहीं होता है ना उसकी वैल्यू करना। तो सर्व अधिकार प्राप्त कर लिया है ना, तो इस संगम युग का समय कितना श्रेष्ठ है। जो प्राप्ति चाहिए वह अधिकारी बन बाप से ले रहे हो। सर्व अधिकार प्राप्त कर लिया है ना। एक एक श्रेष्ठ संकल्प कितना बड़ा खजाना है। एक एक जन्म, एक एक ज्ञान रतन कितना बड़ा खजाना है। संकल्प भी बड़ा खजाना है और सर्व शक्तियां बड़े से बड़ा खजाना है। सबको याद है ना ये नाइन खजाना, संकल्प, श्वास, समय, शक्तियां, ये सब स वाले हैं। हम्म हम्म और तो अब बाबा कहते सर्व शक्तियां भी बड़े से बड़ा खजाना है। एक एक ज्ञान रतन कितना बड़ा खजाना है। हर एक गुण कितना बड़ा खजाना है। दुनिया वाले भी मानते हैं कि श्वासोश्वास याद से श्वास सफल होते। जितना समय याद में बैठे उतना मेरा जमा हो गया खजाना। हम हम रोज दस मिनट बैठते, पंद्रह मिनट बैठते, चलो वैसे नहीं, लेकिन अगर इतना भी किया ना जमा जमा होता गया, ये आत्मा की पूंजी है। तो तो आप सबके श्वास सफलता स्वरूप है, व्यर्थ नहीं। हर श्वास में सफलता का अधिकार समाया हुआ है। तो बाप दादा ने सभी बच्चों को सर्व खजाने एक जैसे ही दिए हैं, सर्व भी सर्व भी दिए हैं और समान दिए हैं। कोई को एक गुणा, कोई को दस गुणा, कोई को सौ गुणा, ऐसे नहीं दिया है। देने वाले ने, देने वाले दाता ने एक एक को, एक एक बच्चे को सर्व खजाने ब्राह्मण बनते ही समान रूप में दिया है। लेकिन खजाने को कितना जमा करते हैं या गवाते हैं, ये हर एक के ऊपर है। हर एक को चेक करना है कि हम सारे दिन में कितना जमा करते हैं या गवाते हैं खजाने को। समय है, श्वास है, लेकिन जमा करते हैं या ऐसे ही वेस्ट जाता है। बैठे बैठे सोच लिया, वो बातें याद आ गई, नेगेटिव नहीं किया, लेकिन क्या कहेंगे इसको, वेस्ट किया।
नेगेटिव भी नहीं। तो बाबा कहते जमा किया या गवाया। तो देने वाले दाता ने एक एक बच्चे को खजाने दिया, तो ये हर एक के ऊपर है, हर एक को चेक करना है हम सारे दिन में कितना जमा करते हैं या गवाते हैं। अब, अब एक होता है जो चलो ये वाले स्टाइल से अगर कुछ कार्य करते हैं, एक होता है हम काम ही कर रहे हैं, बुद्धि उसमें पूरा कंसंट्रेशन चाहिए, अब वो जमा हुआ या वेस्ट हुआ। कोई ऐसा काम होता है ना जिसमें बुद्धि की पूरी इन्वॉल्वमेंट है, कंप्यूटर पे कर रहे हैं, कोई बातचीत कर रहे हैं, लौकिक है, तो जमा हुआ या वेस्ट हुआ?
वेस्ट हुआ। बाबा की याद में रह के किया तो
याद तो उस समय रही, मतलब एक्चुअल तो वैसे याद नहीं होती है ना उस समय। मैं जो आपसे बातें कर रही हूँ, कोई इम्पोर्टेंट बात ही चल रही है, कोई ऑफिस में बात ही कर रहे हैं, मतलब कोई मीटिंग ही हो,
मीटिंग शुरू करने के पहले तो बाबा को बुला सकते हैं।
जमा भी नहीं और वेस्ट भी नहीं है। हम्म, हम्म।
बाबा को पहले तो बुला ही सकते हैं।
मतलब उस समय अगर फीलिंग्स हमारी उसमें ज्ञान युक्त फीलिंग्स है, बातें कर रहे हैं, लेकिन कितनी बातें ज्ञान के अकॉर्डिंग भी तो हो सकती है ना वो बातें, आत्मिक फीलिंग रही उस सोल के प्रति, या उसमें मतलब जो इम्पोर्टेंट है, कभी-कभी नेगेटिव में चले जाते हैं वो, वही इसके दौरान कोई मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अगर फ्लेवर थोड़ा सा भी ऐसा हुआ तो वेस्ट हुआ। और अगर एकदम श्रेष्ठ संकल्प द्वारा, क्योंकि सब जगह ज्ञान तो यूज होता ही है ना, चाहे ऑफिशियल डिस्कशन भी हो, उसमें होता है ज्ञान क्या यूज होगा या नहीं होगा। ये आत्मा है, ये इसके कोई संस्कार होंगे, कभी रहम की भावना, कभी कि चलो इसमें भी अच्छा हुआ, कितनी सारी फीलिंग्स ज्ञान की यूज हो सकती है, हो सकती है कि नहीं। तो वो लौकिक में भी, रेगुलर डिस्कशन में भी उसको श्रेष्ठ बना सकते हैं, जमा हो गया, वो यादगार हो गया, इंस्पिरेशन हुई वो कि देखो बात ऐसी थी, आपने ऐसे चेंज किया उसको, तो वो इंस्पायर हुआ। तो उसका एक डिस्कशन का जो फ्लेवर है ना, अगर वो ज्ञानयुक्त है तो फिर तो जमा हो गया ना, वेस्ट नहीं हुआ। हम्म। तो जमा करने की विधि जानते हो? तो ऐसे पूरे दिन में हो सकता है जमा, बहुत सहज है ना। सिर्फ जमा करने की विधि देखो, एक अच्छी विधि बाबा बता रहे हैं, सिर्फ बिंदी लगाते जाओ, हम्म, देखो बिंदी मुश्किल है, बिंदी याद है तो जमा होता है। कभी मैं आत्मा बिंदी, ये भी आत्मा है, बात कर रहे हैं लेकिन ये क्लियर है, ये आत्मा मैं भी आत्मा। कभी चलो कोई बात हो गई पास्ट की, बिंदी लगा दिया, हो गया खत्म, तो मैंने लर्न किया इसमें, बिंदी लगा दी तो ड्रामा की बिंदी। कभी शिव बाबा बिंदी, शिव बाबा इमर्ज है मेरे सामने, मैं बातचीत कर रहा हूँ उस डिस्कशन में, चाहे पूरा लौकिक डिस्कशन है, बाबा सामने बैठा है, बस इसमें तो बाबा कहते हैं ऐसी आत्मा भी बिंदी, बाप भी बिंदी, और ड्रामा में, ड्रामा में जो बीत चुका वो भी फुल स्टॉप अर्थात बिंदी। अगर हर खजाने को बिंदी रूप से याद करो तो जमा होता है। अनुभव है ना, बिंदी लगाई और व्यर्थ से जमा होता जाता है। बिंदी लगाने आती है, कई बार ऐसा होता है जो कोशिश करते हो बिंदी लगाने की, लेकिन बिंदी के बजाय लंबी लाइन हो जाती, बिंदी के बजाय क्वेश्चन मार्क हो जाता है। थोड़ा सा भी अगर ये भी संकल्प, पता नहीं क्या हो रहा है, क्यों ऐसे डिले हो रहा है, क्यों ये हो रहा है, ये भी संकल्प आया, क्या कहेंगे, फेल, फेल की पास। एक बार, अम, गायत्री बहन यूनाइटेड नेशंस का, गुलजार दादी आई हुई थी यूनाइटेड नेशंस, तो वो यूनियन की वो बिल्डिंग होती है ना, तो वहाँ प्रोग्राम रखा था। मोहिनी बहन, अ, लेकर आई उन दादी को, तो देखा रूम का सेटअप, आने वाली थी मतलब दादी गुलजार को लेकर, तो गायत्री बहन को बोला कि, अ, ये कमरा का जो है वो ठीक नहीं है, इसको इसे ऐसे ऐसे करो, ठीक करो। और वहाँ का नियम है यूनाइटेड नेशंस की बिल्डिंग को, आप कुछ भी सेटअप को चेंज नहीं कर सकते हो एकदम। और उन्होंने एकदम डायरेक्शन दिया। अब वो फटाफट ऐसे वैसे चूड़ा जैसे दादी को चाहिए वैसे चेंज किया। उतने में वो डायरेक्टर आ गई वहाँ की, और फिर वो तो बरस गई बहुत, इतना ये ऐसे जो भी। अब वो बरस रही थी, वहां से उसने देखा दादी आ गई, <clears throat> दादी देख रही है। तो फिर बाद में तो चलो फिर वो किया उसके अकॉर्डिंग प्रोग्राम हुआ पूरा। और फिर जब कार में जाने लगे, दादी के साथ थे, तो फिर जैसे कंप्लेन मोड में देखो दादी देखो, अ, मैंने तो ठीक ही किया था मतलब, लेकिन मोहिनी बहन ने ऐसे मुझे डायरेक्शन दिया तो फिर ये हुआ, और आपने देखा ना कैसे उसने किया। तो बोला हाँ देखा। बोला, अ, बोला दादी फिर मैंने तो ठीक किया था ना, मुझ मैं क्या, मैं तो बोला मैं तो क्या देखा, दादी को बोला। दादी ने कहा कि मैंने देखा कि तुम कैसे हिसाब किताब चुकतू कर रही हो। <laughs> तो बोला तो फिर तो मैं पास हो गई। बोला नहीं। क्यों? रिएक्ट किया ना। <laughs> ये था ना, क्या है दीदी ने ऐसे बोल दिया टाइम पे। और तो कोई भी डिस्कशन में हम उसको जमा कर सकते हैं। अगर उसमें हिसाब किताब चुकतू है, ये चिल्लाने वाला चिल्ला रहा है, लेकिन ये फीलिंग है। दादी को पूछते थे ना कितनी बार कि तो इतना कोई बोल के गया चुप कैसे रहे? बोला मैं मेरा मैं देख रही थी मेरा कितना अच्छा हिसाब किताब चुक तो हो रहा है। हाँ वो भी है, अलग अलग है ना दादी की। जो चिल्लाने वाला है उसको कुछ चाहिए तभी तो वो मेरे ऊपर चिल्ला रहा है। तो बाबा कहते हैं तो जमा हो सकता है। हम्म, दिलीप भाई कोई भी परिस्थिति में <laughs> हो सकता है कि नहीं? बिंदी लगाने आती है, बस बिंदी लगाओ, जमा हुआ। कई बार ऐसा होता है जो कोशिश करते हो बिंदी लगाने की, लेकिन बिंदी के बजाय लंबी लाइन हो जाती है, बिंदी के बजाय क्वेश्चन मार्क हो जाता है, आश्चर्य की लाइन लग जाती है। तो जमा का खाता बढ़ाने की विधि है बिंदी, और गंवाने का रास्ता है लंबी लाइन लगाओ। जस्ट इमेजिन कि वो बात को कितनी बार दोहराते हैं वही स्टेट ऑफ माइंड से। एक होता है जब हुआ तब मैंने गलती की, लेकिन उसको जस्टिफाई करते करते उसी स्टेट ऑफ माइंड को कितना गवाया बाद में भी। आश्चर्य की मात्रा लगाना। सहज क्या है पूछ रहे बाबा, सहज क्या है? हाँ सभी ऑनलाइन फरिश्ते बाबा पूछ रहे सहज क्या है? बिंदी लगाना। विधि बहुत सहज है, स्वमान और बाप की याद तथा फालतू को फुल स्टॉप लगाना। बाप दादा ने पहले भी कहा है, रोज अमृत वेले अपने आप को तीन बिंदियों की स्मृति का तिलक लगाओ तो एक खजाना भी व्यर्थ नहीं गवा जाएगा। हर समय हर खजाना जमा होता जाएगा। बाप दादा ने सभी बच्चों के हर खजाने के जमा का चार्ट देखा।
कुछ भी बात हुई, बहुत अच्छा, मेरा हिसाब किताब क्लियर हुआ, उतना उसने डांटा नहीं है ना, बताया ना दादी ने, उसने गुस्सा नहीं किया, लेकिन मेरा हिसाब किताब क्लियर हुआ, बस जमा हो गया, बिंदी हो गई। तो एक खजाना भी व्यर्थ नहीं जाएगा, हर समय हर खजाना जमा होता जाएगा। बाप दादा ने सभी बच्चों के हर खजाने के जमा का चार्ट देखा, उसमें क्या देखा? अभी तक भी जमा का खाता, जमा का चार्ट क्या है? अभी तक भी जमा का खाता जितना होना चाहिए उतना नहीं है। समय संकल्प बोल व्यर्थ भी जाता है। चलते चलते कभी समय का के महत्व इम, का महत्व इमर्ज रूप में कम होता है। अगर समय का महत्व सदा याद रहे, इमर्ज रहे, तो समय को और ज्यादा सफल बना सकते हो। सारे दिन में समय का खाता वेस्ट कब जाता है? वैसे तो सभी बिजी है, बिल्कुल टाइम नहीं है, और बाबा कहते पूरा खजाना वेस्ट जा रहा है सारे दिन में, व्यर्थ भी नहीं। और बाबा आगे के और सूक्ष्म रूप में साधारण रूप से समय चला जाता है। ऑर्डिनरीली फीलिंग, मैं मदर हूं, मैं फादर हूं, मैं सिस्टर हूं, मैं ब्रदर हूं, ऑर्डिनरी फीलिंग है ना। अच्छा, स्पेशल फीलिंग क्या होगी बोलो? अपने रोल की फीलिंग ऑर्डिनरी फीलिंग, और स्पेशल फीलिंग मैं शक्तिशाली आत्मा हूं, मैं भगवान का बच्चा हूं, काम करो, काम करो, फीलिंग ये तो समय का तो साधारण रूप में चला जाता है, गलत नहीं लेकिन साधारण। ऐसी संकल्प भी बुरे नहीं चलते हैं, लेकिन व्यर्थ व्यर्थ चले जाते हैं। एक घंटे की चेकिंग करो, हर घंटे में समय या संकल्प कितने साधारण जाते हैं, जमा नहीं होते हैं। फिर बाप दादा इशारा भी देता है, तो बाप दादा को भी दिलासे बहुत देते हो, बाबा ऐसा थोड़ा सा संकल्प है बस, बाकी नहीं। संकल्प में थोड़ा चलता है ना, संपूर्ण हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। अभी अंत थोड़ी आया है, थोड़ा समय तो पड़ा है, समय पर संपन्न हो जाएंगे।
जैसे हम बच्चे हमको पेरेंट्स को करते हैं ना, बस थोड़ा सा ही तो देख रहे हो गया, बस वही खत्म हो गया, बस इतना सा गेम है मोबाइल में तो भी। लेकिन बाप दादा ने बार बार कह दिया समय क्या है इस बात के लिए, थोड़ा सा है बस, जमा बहुत समय का चाहिए। ऐसे नहीं खाता का जमा अंत में संपन्न करेंगे, समय आने पर बन जाएंगे। बहुत समय का जमा हुआ बहुत समय चलता है। वर्षा लेने में तो सभी कहते हैं हम तो लक्ष्मी नारायण बनेंगे, अगर हाथ उठवाएंगे कि त्रेता युगी बनेंगे तो कोई हाथ नहीं उठाता, और लक्ष्मी नारायण बनेंगे तो सभी हाथ उठाते। तो अगर बहुत समय का जमा का खाता होगा पूरा वर्षा मिलेगा। बहुत समय का जमा का खाता का मीनिंग राजेंद्र भाई, बहुत समय से जमा का खाता मतलब आज हाँ कितना एक है, मैं आज के दिन मेरी स्थिति अच्छी रही, आज के दिन पूरा दिन सफल हुआ, ऐसे कितने सारे दिन, बहुत समय का जमा का खाता। तो अगर थोड़े समय का जमा का खाता है तो थोड़े समय का राज्य मिलेगा। तो यहां से क्या होता है, बैक सीटिंग से स्टार्ट होता है ना, आगे से सीटिंग नहीं होती है, पीछे से सीटिंग होती है यहाँ की। मतलब मतलब बोलो, हम्म पहले कलयुगी थे तो कलयुगी बुद्धि से अब द्वापर युगी, द्वापर युगी से त्रेता युगी, त्रेता युग मतलब अगर मेरा थोड़ा है तो द्वापर युग में आ, त्रेता युग के एंड में आया ना। थोड़ा ज्यादा जमा है तो त्रेता के स्टार्टिंग में आएंगे, उससे थोड़ा ज्यादा है तो सतयुग के एंड तक, और ऐसे करते करते तो पीछे से सीटिंग चलती है। तो बाबा पूछ रहे हैं तो अगर थोड़ा सा जमा होगा तो फुल वर्षा कैसे मिलेगा? तो कहाँ से सीटिंग हमारी होगी? थोड़ा सा जमा है तो त्रेता युग के एंड से बाबा को देना पड़ेगा। क्यों बाबा को बैक सीटिंग क्यों है यहाँ? बोलो शारदा बहन बताए, यहाँ बैक सीटिंग का स्टाइल क्यों है?
पुरुषार्थ अनुसार ना।
हाँ बताओ,
अपने पुरुषार्थ अनुसार।
स्टार्टिंग से क्यों नहीं किया बाबा ने? लॉजिक नीचे से ऊपर नहीं, मतलब ये वाली सिटिंग क्योंकि पहले त्रेता युग के थोड़ा जमा होगा तो त्रेता युग के एंड का वाला। हम्म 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 हम्म। क्योंकि हाँ, क्योंकि एक बार आने वाला वापस जाएगा नहीं ना, तो ये तो नहीं थोड़ा सा दे के फिर बाबा वापस ऊपर भेज देगा। तो इसलिए पीछे से जब भी आत्मा आएगी उसके जमा के खाते के अकॉर्डिंग उसको वहां बाद में कंटिन्यू करते रहना है ना इधर। इस कारण जितना जमा होगा उस समय अकॉर्डिंग वो आत्मा इस धरती पर प्रवेश करेगी। तो बाबा कहते हैं थोड़ा समय तो पड़ा है, समय पर संपन्न हो जाएंगे। ऐसे नहीं जमा का खाता अंत में संपन्न करेंगे, समय आने पर बन जाएंगे। बहुत समय का जमा हुआ बहुत समय चलता है। वर्षा लेने में तो सभी कहते ही है, तो अगर थोड़ा सा जमा होगा तो फुल वर्षा कैसे मिलेगा? इसलिए सर्व खजाने को जितना जमा कर सको उतना अभी से जमा करो, हो जाएगा, आ जाएंगे, गे गे नहीं करो। तो कौन सी भाषा होनी चाहिए? हाँ, ही है, करना ही है, यह है दृढ़ता।
हो गया।
अमृत वेले जब बैठते हैं अच्छी रीति से, अच्छी रीति में बैठते हैं तो दिल ही दिल में बहुत वायदे करते रहते हैं कि यह करेंगे, यह करेंगे, कमाल करके दिखाएंगे। ये तो अच्छी बात है, श्रेष्ठ संकल्प करते हैं, लेकिन बाप दादा कहते हैं इन सब वायदों को कर्म में लाओ। ये बहुत अच्छा है, हर ब्राह्मण में वायदे जरूर करते हैं, ये भी है, भाग्य है। अब कार्य में लाओ, सिर्फ वायदा नहीं करो, लेकिन जो भी वायदा करते हो वह मन, वचन और कर्म में लाओ। बच्चे संकल्प बहुत अच्छे अच्छे करते हैं, बाप दादा उस समय खुश होते हैं। क्यों? ये भी कम बात नहीं है अच्छे संकल्प करना। हाँ, ये भी कम बात नहीं, क्योंकि हिम्मत तो रखते हैं ना, संकल्प आना कि अब से मैं जमा का खाता बहुत करूंगा, तो हिम्मत तो रखी ना।
नहीं तो जैसे ही सुनते हैं, एक होता है ना, इमीडिएटली गिव अप कर देते, नहीं बाबा ऐसे तो मेरे से नहीं होता है, ऐसे भी हो सकता था ना, पर किया संकल्प। तो हिम्मत रखे ना, यह बनेंगे यह करेंगे, हिम्मत बहुत अच्छी रखते, तो हिम्मत पर बाप दादा खुश होते हैं। परंतु जब कर्म में आना होता है तो कभी-कभी हो जाता है। वायदा करना बहुत सहज है, लेकिन कर्म में करना माना, संकल्प करना, वायदा रखना, कर्म में करना माना वायदा निभाना। वायदे करने वाले तो बहुत है, लेकिन निभाने में नंबरवार हो जाते हैं। तो संकल्प और कर्म को, प्लेन और प्रैक्टिकल दोनों को जमा करना जानते हैं ना। और इंजीनियर व वैज्ञानिक भी प्रैक्टिकल में काम करते हैं। और जो रूरल ग्रामीण प्रभाव प्रभाग है, बाप दादा उन्हों को रूरल कहते हैं। <laughs> रूरल आपको पता है ना, हमारा रूरल विंग है, जिसमें पूरा रूरल एरियाज में, जिसमें एग्रीकल्चर सब आ जाता है, एग्रीकल्चर वो सब रूरल विंग में आता है। आजकल हमारे रूरल विंग का एक चला है, एक एक डिस्ट्रिक्ट को एडॉप्ट करो। तो जो भी जैसे शहर के आसपास है, ओआरसी वालों ने भी ऐसा कुछ एडॉप्ट करने का सोच, क्योंकि है, है ना प्रधानमंत्री का वो ग्रामीण विकास योजना में, तो हर जो देश के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उसमें Brahmakumaris अच्छा पार्टिसिपेट कर लेते हैं। तो बाबा कहते हैं रूल, रूरल मतलब रूरल, रूलर, तो सिर्फ कहने वाले नहीं, क्योंकि अगर ये सेवा नहीं करते तो कोई नहीं चल पाते। तो तीनों ही विंग जो आए हैं बाबा के सामने उस समय, इंजीनियर, वैज्ञानिक और रूरल विंग आए थे। तीनों ही विंग जो आए हैं वह कर्म करने वाले हैं, सिर्फ कहने वाले नहीं, करने वाले। तो सभी वायदे कर्म में निभाने वाली आत्माएं होना, या सिर्फ वायदा करने वाले हो। वायदे के समय तो बाप दादा को हिम्मत दिखाकर खुश कर देते हैं। बाप दादा के पास हर हर एक बच्चे के वायदों का फाइल बहुत है। हाँ, सुना, वहां वतन में वायदों का फाइल रखने के लिए अलमारी व जगह की तो बात ही नहीं है, सब चिप्स में जमा हो जाता है। कभी कभी बाप दादा अपनी अलौकिक टीवी अचानक खोलते हैं, सदा नहीं खोलते हैं, कभी कभी खोलते हैं, तो सब सुनने में आता है।
जो आपस में बोलचाल करते हैं ना, वो क्या होता है, इधर सब जगह सीसीटीवी कैमराज है बाबा के, हर बच्चे के पास के। तो इसलिए जब बाबा को ऑन करना है वो भी स्क्रीन पे होता है ना, वो मोबाइल में बाबा कहते हैं। तो जो आपस में बोलचाल करते हैं ना वो भी सुनते हैं। इसलिए बाप दादा कहते हैं व्यर्थ को जमा के खाते में जमा करो, जमा, जमा नहीं करो होना चाहिए। ज-, व्यर्थ को जमा के खाते से निकालो, जमा नहीं करो। ब्राह्मण अर्थात अलौकिक। ब्राह्मण जीवन का महत्व बहुत बड़ा है, प्राप्ति बहुत बड़ी है, सम्मान बहुत बड़ा है। और संगम के समय पर बाप का बनना यह बड़े से बड़ा पदम गुणा भाग्य है। इसलिए बाप दादा कहते हैं हर खजाने का महत्व रखो। जैसे दूसरों को भाषण में संगम युग की कितनी महिमा सुनाते हो, अगर आपको कोई टॉपिक देवे कि संगम युग की महिमा करो तो कितना समय कर सकते हो? एक घंटा कर सकते हो? संगम युग का अभी का महत्व कितना है? टीचर्स बोलो एक घंटा कर सकते हो? जो कर सकता है वह हाथ उठाओ। <laughs> संगम युग के महत्व तुम कितना बोल सकते, सभी उठा सकते हैं ना हाथ तो। अच्छा, तो जैसे दूसरों को महत्व सुनाते हो, महत्व जानते बहुत अच्छा हो। बाप दादा ऐसे नहीं कहेगा कि जानते नहीं है, जब सुना सकते तो जानते, तब तो सुनाते हैं। सिर्फ है क्या कि मर्ज हो जाता है, इमर्ज रूप में स्मृति रहे या कभी कम हो जाता है, कभी ज्यादा। तो अपना ईश्वरीय नशा इमर्ज रखो। हाँ मैं तो हो गई, हो गया नहीं, प्रैक्टिकल में हूँ, यह इमर्ज रूप में हो। निश्चय है, लेकिन निश्चय की निशानी है रूहानी नशा। हो, मैं हूँ वो फीलिंग, तो सारा समय नशा रहे। रूहानी नशा कि मैं कौन, यह नशा इमर्ज रूप में होगा। देखो जमा करने की विधि, कर्म कर रही हूँ लेकिन मैं कौन हूँ ये फीलिंग हो सकती है कितने भी बिजी शेड्यूल बिजनेस में, हम्म, सब कुछ हैंडल करते हुए हो सकती है। ट्राई करो तो हो सकती है ना। हाँ, वो सीट पे बैठे हैं लेकिन मैं हूँ कौन, बस ये फीलिंग जमा हो गया। बाबा कहते हैं तो ये नशा इमर्ज रूप में होगा तो हर सेकंड जमा होता है। जो भी कर रहे हैं, जैसे सूरज भाई बताते हैं ना, एक बार अव्यक्त बाप दादा लच्छू दादी को बोलते सूरज को बुलाओ, सब चले गए थे, ये तो सो भी गए थे। सुना है वो स्टोरी? तो वो आई, मतलब सो गए थे बाबा, आ, वो बोला जल्दी जाओ सूरज भाई को कि बाबा बुला रहा है। अब वो आए, जो भी नाइट ड्रेस तो था लेकिन वो नेपाली चादर ओढ़ के ही आ गए बाबा के सामने। बाबा को फिर बाबा ने कहा ठीक हो, ठीक चल रहे हो? अच्छा, फिर बाबा ने पूछा कि फील तो नहीं होता, छोटा सा काम है, भोजन का डिपार्टमेंट दिया ना खाना बनाने का। बोले नहीं बाबा, समर्पित हो गए, कुर्बान हो गए, जो बाबा ने कह दिया रेडी। तो बाबा ने कहा कि देखो तुम ढाई सौ का भोजन, बाबा, बच्चे तुम जितना भोजन बनाते हो, तो अगर जैसे ढाई सौ का भोजन बनाते हो तो एक हजार आत्माओं को संदेश देने का पुण्य जमा करते हो। <laughs> चार सौ का भोजन बनाते हो, फिर मतलब बाबा चिट चैट कर रहे थे कि उन सब का एक एक परसेंट तुम्हारा जमा होता है। तो क्या हुआ, एक है क्या है, क्या सेवा मिली, फीलिंग है, कर्म कर रहे हैं लेकिन वेस्ट कर रहे हैं, और एक है तो हर सेकंड जमा होता जाएगा। क्या फीलिंग हो सकती है, बाबा का भंडारा है। बाबा ने कहा, उसमें बाबा ने कहा कि मधुबन में बच्चे आते ही है बाप और ब्रह्मा भोजन के लिए। तो अगर प्यार से बाप की याद में खिलाते हो तो ढाई सौ का भोजन नहीं बना रहे हो, लेकिन एक हजार को संदेश देने का पुण्य जमा कर, प्यार से बाबा की याद से। तो जो भी कर्म किया उसमें इतना प्यार से होगा तो क्या हो जाएगा, एंड वाइसा वर्सा, नहीं होगा तो फिर तो बाबा कहते। तो आज बाप दादा ने जमा का खाता देखा, इसलिए आज विशेष अटेंशन दिला रहे हैं कि समय की समाप्ति अचानक होनी है, यह नहीं सोचो को मालूम तो पड़ता रहेगा, समय पर ठीक हो जाएंगे। जो समय का आधार लेता है समय ठीक कर देगा या समय पर हो जाएगा। उनका टीचर कौन, समय या स्वयं परमात्मा? परमात्मा संपन्न नहीं बन सके और समय संपन्न बनाएगा तो इसको क्या कहेंगे? समय आपका मास्टर है या परमात्मा आपका शिक्षक है? तो ड्रामा अनुसार अगर समय आपको सिखाएगा या समय के आधार पर परिवर्तन होगा तो बाप दादा जानते हैं कि प्रारब्ध भी समय पर मिलेगी, क्योंकि समय टीचर है, पहले नहीं मिलेगी। समय ऐसा है, अब क्या है, मेरा समय ऐसा है तो ज्यादा योग कर लूं, लेकिन समय नहीं था फिर भी क्लास की, फिर भी मुरली मिस नहीं की, फिर भी योग किया, वो जमा होगा। समय था इसलिए किया, तो मतलब समय टीचर है। तो समय आपका मास्टर है या परमात्मा आपका शिक्षक है? तो ड्रामा अनुसार अगर समय आपको सिखाएगा या समय के आधार पर परिवर्तन होगा, तो बाप दादा जानते हैं कि प्रारब्ध भी समय पर मिलेगी, क्योंकि समय टीचर है। समय आपका इंतजार कर रहा है, आप समय का इंतजार नहीं करो। कोई भी कार्य श्रेष्ठ करने के लिए ये नहीं सोचो कि अभी ये नहीं, थोड़ा दिनों के बाद करूंगा, अभी हुआ हो जाएगा। वैसे भी आप देखो पिछले साल और इस साल लगता है कि काफी कितने चेंजेस हुए हर कोई के पर्सनल लाइफ में भी, कितने एरियाज में। पहले वैसे सोचा नहीं था, लेकिन तो एक जैसा तो समय वैसे भी नहीं होता है ना, जो हम सोचे कि बाद में हो जाएगा। तो आप समय का इंतजार नहीं करो। अच्छा, तो आप मास्टर रचता समय का इंतजार नहीं करो। और मुश्किल है भी क्या, स्वयं को सहज को स्वयं ही मुश्किल बनाते हो। मुश्किल है नहीं, मुश्किल बनाते हो। जब बाप कहते हैं जो भी बोझ लगता है वो बोझ बाप को दे दो, वो देना नहीं आता। बोझ उठाते भी हो, फिर फिर थक भी जाते हो, फिर बाप को उलाना भी देते हो, क्या करे कैसे करे। उसमें बच्चा बनना पड़ता है। स्कूल से निकलता है ना, पेरेंट को देखते ही सबसे पहला काम बच्चा क्या करता है? <laughs> है ना, सबसे पहला काम, और भागेगा, इसीलिए भाग सकता है। तो बाबा कहते हैं बोझ उठाते क्यों? बाप ऑफर कर रहा है, क्या क्या ऑफर कर रहा है? हाँ, अपना सब बोझ बाप के हवाले करो, पूरा। तिरसठ जन्म बोझ उठाने की आदत पड़ी हुई है ना, तो आदत से मजबूर हो जाते हो। चलो बोझ रखे बाबा के पास, जितना भी बोझ है जो फील होता है, संक, कर्म का बोझ, संबंधों का बोझ, पूरा बाबा को दे देते हैं। चलो बिंदु स्वरूप में स्थित हो जाते हैं।
एक बाबा की पोटली सामने रखी है, अपने सामने। सर्व संकल्प बोझ वाले, ये मेरा है, ये मुझे करना है, ये बाकी है, हो नहीं रहा, सारे ये इवेंट्स उस पोटली में डाल दिया। तो सारी परिस्थिति को विजुअलाइज कर रहे हैं। तन का, मन का कोई रोग है, उस बड़ी बैग में डाल दिया। संबंधों का, ये ऐसा वो वैसा, कब चेंज होगा। चलो वतन में चलते हैं बैग लेके बाबा के पास। बाबा ये गिफ्ट, ब्रह्मा माँ मदर्स डे, बाबा को ये गिफ्ट दे दी। ओम शांति। ठीक है, तो ऐसा पुरुषार्थ कर सकते। बाबा कहते हैं 63 जन्म बोझ उठाने की आदत पड़ी हुई है, तो आदत से मजबूर हो जाते, इसलिए मेहनत करनी पड़ती है। कभी सहज कभी मुश्किल, या तो कोई भी कार्य सहज होता है या मुश्किल होता है। कभी सहज कभी मुश्किल क्यों? कोई कारण होगा ना। कारण है आदत से मजबूर हो जाती है। और बाप दादा तो बच्चों की मेहनत करना यही सबसे बड़ी बात लगती है, अच्छी नहीं लगती। मास्टर सर्वशक्तिवान और मुश्किल टाइटल अपने आप को क्या देते हो? मुश्किल योगी या सहज योगी? और योग है ही क्या?
बस याद करना। गुलजार दादी कभी कहती थी ना, किसी को समझाती थी, तो हम लेकर जाते थे ना भाई बहनों को, नयों को, तो फिर वो मुश्किल क्या है, मेडिटेशन ही मुश्किल होता है याद करना। तो दादी एक ही बात समझाती थी, याद क्या है, नाचना गाना, इसी को कहेंगे याद, याद में रहना। <laughs> सारा समय नाचते गाते रहो, कितना सहज है। योग भी नहीं याद, और सहज याद भी नहीं। <laughs> नाचो गाओ, इजी है मुश्किल है? सबसे इजी है। <laughs> अंदर से मन नाचता रहे, मन गाता रहे, याद मतलब मन नाचता रहे। तो बाबा कहते हैं कभी सहज योगी कभी मुश्किल योगी। योग है ही क्या, बस याद करना। और पावरफुल योग के सामने मुश्किल हो ही नहीं सकती। योग लगन की अग्नि है। अग्नि कितना भी मुश्किल चीज को परिवर्तन कर देती है, लोहा भी मोल्ड हो जाता है। यह लगन की अग्नि क्या मुश्किल को सहज नहीं कर सकती है? कई बच्चे बहुत अच्छी अच्छी बातें सुनाते हैं, बाबा क्या करे, वायुमंडल ऐसा है, साथी ऐसा है, हंस बगले है, क्या करे, पुराने हिसाब किताब है। बातें बहुत अच्छी अच्छी कहते हैं। बाप पूछते हैं क्या, अब बताओ बाबा का आंसर, ये ऐसा है ये ऐसा है, आपको क्या पता, फिर हम लोगों को बोलते हैं दुनिया नहीं पता है आपको कैसे वायुमंडल में हम रहते हैं, हमको ज्यादा मार्क्स देगा बाबा और एडिशन। <laughs> तो बाबा कहते हैं आप ब्राह्मणों ने कौन सा ठेका उठाया है? ठेका तो उठाया ना, विश्व परिवर्तन करेंगे। तो जो विश्व परिवर्तन करता है वह अपनी मुश्किल को क्यों नहीं मिटा सकता? तो आज क्या करेंगे, जमा का खाता बढ़ाओ। तो जो कहते हो सहज योगी वह अनुभव करेंगे। कभी मुश्किल कभी सहज, इसमें मजा नहीं है। ब्राह्मण जीवन है मजे की, संगम युग है मजे का युग, बोझ उठाने का युग नहीं है। बोझ उठाने का युग नहीं है, बोझ डैश का युग है,
उतारने का।
उतारने का युग। बोझ उठाने का नहीं है, उतारने का। हम्म, संगम युग।
सिंपल फीलिंग्स को चेंज करो परिस्थिति के समय, जमा हो गया, और वही फीलिंग्स को कंटिन्यू करो या जस्टिफाई करो, घाटा हो गया। ठीक है सभी? तो बाबा पूछ रहे हैं, बोझ उतारने का युग है, ते चेक करो अपनी तकदीर की तस्वीर नॉलेज के आईने में अच्छी तरह से देखो। आईना तो है ना या नहीं है? आईना तो है ना, टूट तो नहीं गया है ना? कौन सा मिरर? मुरली ले लो, मुरली में देखो आज क्या हुआ पूरा दिन, मुरली ले जाना। तो आईना है नॉलेज, तो तकदीर की तस्वीर देखो, आईना है ना या नहीं? सभी को आईना मिला है? सभी को आईना मिला है? आईना मिला है या चोरी हो गया? पांडव तो संभालने में होशियार है ना? पूछ रहे बाबा पांडव को, आईना है? ऐसे पांडवों के तो जेब में आईना रहता ही है ना? नहीं रहता है? नहीं रहता है राजेंद्र भाई? वो जेब में एक छोटा सा मिरर रखते हैं, कंघी रखते हैं। <laughs> उन लोग को जरूरत नहीं है। बाबा कहते, बा, बाबा को नाज है, पांडव तो संभालने में होशियार है ना। आईना है, आईना है, ये ये वाला आईना है? पूछ रहे बा, हाथ तो अच्छा उठाया, अच्छा है। तकदीर की तस्वीर देखो और सदा अपनी तकदीर की तस्वीर देख वाह वाह का गीत गाओ। वाह मेरी तकदीर, हमेशा वाह मेरा बाबा। दुनिया वाले क्या गीत गाते हैं? क्या मेरा भाग्य है। हाँ, स्टार्ट ही वैसे करते हैं ना। तो बाबा कहते हैं वाह मेरी तकदीर, वाह मेरा बाबा और वाह मेरा परिवार। परिवार भी वाह वाह है, ऐसे नहीं ये तो बहुत वाह वाह है, ये थोड़ा ऐसा है, नहीं, वाह मेरा परिवार मतलब ये वाला ठीक है, ये वाला वाह मेरा परिवार, वाह मेरा भाग्य, और, और तीन वाह, वाह मेरा परिवार, हम्म, और वाह मेरा बाबा। ब्राह्मण जीवन अर्थात वाह वाह। ये थोड़ा ऐसा है नहीं, हाय हाय नहीं, वाह वाह। उस दिन भी बताया था ना, शारीरिक व्याधि में भी अब हम्म, हाय हाय नहीं, वाह। क्या था, फ्राइडे का था वरदान? नहीं, अव्यक्त इशारे था कि वरदान था।
वाह वाह बीमारी वाह। <laughs> कितनी यार, कितना हिसाब किताब चुकतू करा दिया, ऐसे कितना टाइम लगता। तो वाह वाह, यह भी बोझ उतरता है। शारीरिक व्याधि में भी हाय हाय नहीं, वाह वाह। ठीक है मनोज भाई, वाह वाह, यह भी बोझ उतरता है। हाय हाय करने से एक तो बीमारी का दुख, एक है संकल्प का दुख, दो ऐड हो जाता है। देखो दुनिया वालों को पता ही नहीं, वो सोचते बीमारी का दुख मतलब दुख, उनको पता नहीं ये संकल्प का भी कोई एक अलग अस्तित्व है। इतना मिक्स किया हुआ है सिचुएशन के साथ अपने आप को। और बाबा हमको क्लियर करते हैं, बीमारी है संकल्प आपके। तो अगर बाबा क्या कह रहे हैं, शारीरिक व्याधि में भी हाय हाय नहीं, वाह, ये भी बोझ उतरता है। कैसे? कैसे बोझ कैसे उतरता है? हाँ, अगर दस मण से आपका तीन चार मण बोझ उतर जाए तो अच्छा है ना?
हिसाब चुकतू हो रहा है।
अच्छा है या हाय हाय है? देखा ना दादी आ कितनी छोटी छोटी बात में कि चलो मेरा, उसने मुझे वो चिल्लाया, मेरा हिसाब किताब चुक्त हो गया, उसने ऐसे किया, मेरा हिसाब किताब चुक्त हो। तो दस मण से आपका तीन चार मण बोझ उतर जाए तो अच्छा है या हाय हाय है? क्या है? वाह बोझ उतरा। हाय मेरा पार्टी ऐसा है, हाय मेरे को व्याधि छोड़ती ही नहीं है। आप छोड़ो या व्याधि छोड़ेगी? वाह वाह करते जाओ तो वाह वाह करने से व्याधि भी खुश हो जाएगी। देखो यहाँ भी ऐसे होता है ना, किसकी महिमा करते हो तो वाह वाह करते हो, तो व्याधि को भी कितना अच्छा तरीका बाबा ने बताया। हाँ बहुत अच्छी लगती है। वो भी जिसकी महिमा करते हो ना वो आपके फेवर में हो जाता है। तो व्याधि भी क्या करेगी, वो शरीर भी आपके फेवर में हो जाएगा। तो व्याधि को भी वाह वाह करो, हाय ये मेरे पास ही क्यों आई, मेरा ही हिसाब है क्या? तो अब इसके राइट है कि नहीं, मेरे पास ही आई, पता नहीं सारा हिसाब मेरे से ही लेना है। प्राप्ति के आगे हिसाब तो कुछ भी नहीं है। प्राप्ति या सामने रखो और हिसाब किताब सामने रखो तो वह क्या लगेगा, बहुत छोटी सी चीज लगेगी ना। मतलब तो ब्राह्मण जीवन में कुछ भी हो जाए क्या करो? पॉजिटिव रूप में देखो। नेगेटिव से पॉजिटिव करना तो आता है ना, नेगेटिव पॉजिटिव का कोर्स तो कराते हो ना, तो उस समय अपने आप को कोर्स कराओ तो मुश्किल सहज हो जाएगा। मुश्किल शब्द ब्राह्मणों की डिक्शनरी में होनी नहीं चाहिए। अच्छा, कोई भी हिसाब है, आत्मा से है, शरीर से है या प्रकृति से है, क्योंकि प्रकृति के ये पांच तत्व भी तो कई बार मुश्किल का अनुभव कराते हैं। कोई भी हिसाब किताब योग अग्नि में भस्म कर लो। समझा क्या करना है? जमा का खाता बढ़ाओ। कोई भी बात आई, किसकी बात थी, कौन से डॉक्टर मित्तल है, दिल्ली के डॉक्टर है, तो कौन सी डिटेक्ट हुआ बीमारी, पार्किंसन था या कुछ था, अच्छे एक्टिव थे। तो जैसे पता चला उस दिन कहा कि घर गए, युगल को कह दिया कि अब मुझे आज पूरे दिन डिस्टर्ब नहीं करना, सारे फोन स्विच ऑफ, 18 आवर्स योग किया कंटिन्यूस, ठीक हो गए। बहुत बड़ी, बहुत बड़ा पेपर था, बोला बिंदु रूप स्थिति में 18 आवर्स तक रहे। तो बाबा कहते हैं नेगेटिव को, को कोई भी हिसाब है, आत्मा से है, शरीर से है या प्रकृति से है, कोई प्रकृति के ये पांच तत्व भी कई बार मुश्किल का अनुभव कराते हैं। कोई भी हिसाब किताब योग अग्नि में भस्म करो। कोई भी हिसाब किताब आता है, ये एक अच्छा फॉर्मूला है, ट्राई करना चाहिए। एक तो उस परिस्थिति के बेस्ट मेरे को क्या चाहिए वो विजुअलाइज करें, वो खराब हो रहा है, वो ऐसे हो रहा है, वो और ऐसे हो रहा है, वो नहीं, वो अच्छा हो रहा है, विजुअलाइजेशन वैसे। और दूसरा बाप के साथ कनेक्शन, सारा समय बाबा की पूरी पावर अपने साथ। परिस्थिति कुछ भी है, क्या भी है, ठीक है, लेकिन एक चीज तो बीमार नहीं होता है। दो, दो बिजनेस खराब होने के बजाय एक ही तो बिजनेस खराब रहता है वर्स्ट टू वर्स्ट केस में, दूसरा तो मन तो ठीक रहता है। तो बाबा कहते हैं तो योग का चार्ट बढ़ाओ और जमा पूरा होगा। योग का चार्ट चाहे उसके निमित्त है, लेकिन योग का चार्ट तो होगा। अच्छा, कोई भी हिसाब किताब है, योग अग्नि में भस्म कर लो। समझा क्या करना है? जमा का खाता बढ़ाओ। बोल में भी साधारण बोल नहीं, बोल में भी भिन्न भिन्न भाव और भावना होती है, और बोल द्वारा भाव और भावना का पता पड़ जाता है। तो सदा जो भी बोल बोलो उसमें आत्मिक भाव हो और शुभ व श्रेष्ठ भावना हो। बोल भी और भावना भी। माया की भावना है गोपी बहन बताती है ना कई बार कि वो दादी को वॉकिंग लेके जाती थी क्लास के बाद, जानकी दादी को। तो एक बार दादी ने ऐसी चुपचाप साइलेंट में जाती थी, पूछा कि अच्छा कारोबार सब ठीक चल रहा है ऐसे वैसे? हाँ दादी सब ठीक है, लेकिन एक भाई है ना वो वो बहुत तंग करता है, एक दो बातें उसकी। दादी ने पावरफुल दृष्टि दी, बोला मतलब? बोला दादी मैं कुछ गलती हूँ? बोला तुम ये बोल के अपना संस्कार खराब कर रही हो। अगर मैं हाँ करती हूँ, दादी ने बिल्कुल उसको निगेट किया, मतलब तुम्हारे कंप्लेन करने के संस्कार मैं बढ़ाती हूँ। दादी ने कहा तुम चेंज करो। कितना दादी आप भाव और बोल के कोई बोल बोले उसको जस्टिफाई या ऑथेंटिकेट नहीं करते थे कि हाँ बहुत अच्छा, अच्छा मुझे तो पता ही नहीं। ये सब हमने क्या किया, किसी की गलती सुनी और ही मतलब बाबा ने कहा ना ऐसे भी किया, हम्म, ऐसे किया, क्या किया, हम्म, उसके हिसाब किताब में अपना भी ऐड कर दिया। वो तो चल रहा है, वो तो ऐड कर रहा है, टेका दिया। हाँ, एक है उसको सोल, सॉल्व किया, पर एक है ऐड किया। तो बाबा कहते हैं बोल भी और भावना भी, माया की जो भावना है वह है ईर्ष्या, हसद, घृणा, ये माया की भावना है। सदा शुभ भाव और भावना हो, ऐसा है चेक करना। समय का खजाना, बोल का खजाना, संकल्पों का खजाना, शक्तियों का खजाना, ज्ञान का खजाना, गुणों का खजाना, एक एक खजाने को चेक करो, क्योंकि हर खजाने का खाता जमा करना है। इन सर्व खजानों का खाता भरपूर हो तब कहेंगे फुल मार्क्स, अर्थात पास विथ ऑनर। ऐसे नहीं सोचना एक खजाना अगर कम जमा है तो क्या हर्जा है, लेकिन पास विथ ऑनर बनने के लिए सर्व खजानों में से खाता भरपूर हो। अच्छा, जो एक सेकंड में अपने संकल्प को जो चाहे जो सोचना चाहे वही सोच चलता रहे, ऐसे जो समझते हैं वो हाथ उठाओ। एक सेकंड में माइंड कंट्रोल हो जाए, एक सेकंड में हो सकता है, अगर कर सकते हो तो हाथ उठाओ।
मोस्टली होता है एक सेकंड। ये हमारा पूरा पेपर ही एक सेकंड का है। <laughs> अच्छा, इस वायुमंडल में मधुबन में बैठे हो, मधुबन का वायुमंडल पावरफुल है। इस वायुमंडल में इस समय मन को कंट्रोल कर सकते हो, चाहे मिनट में करो चाहे सेकंड में करो, लेकिन कर सकते हो। ऑर्डर दो मन को, बस आत्मा परम परम धाम निवासी बन जाओ। देखो मन ऑर्डर मानता है या नहीं मानता। फिर बाबा ने ड्रिल कराई, करेंगे अभी ड्रिल। अच्छा, चारों ओर के सर्व खजानों के मालिक बच्चों को सदा मुश्किल को सेकंड में परिवर्तन करने वाले, सदा सहज योगी, सदा संकल्प समय बोल कर्म को श्रेष्ठ बनाने वाले, सदा बचत का खाता बढ़ाने वाले, सदा मन के मालिक, मन बुद्धि संस्कार को ऑर्डर में चलाने वाले ऐसे स्वराज्य अधिकारी बच्चों को, चाहे देश में चाहे विदेश में, लेकिन दिल से दूर नहीं है, ऐसे चारों ओर के बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते।
हम रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग। वाह बाबा वाह, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
शुक्रिया बाबा, प्यारा बाबा, थैंक यू बाबा, वाह बाबा वाह।
वरदान है ऊंचा बाप, ऊंचे हम और ऊंचा कार्य। इस स्मृति से शक्तिशाली बनने वाले बाप समान भव। इस स्मृति से शक्तिशाली बनने वाले बाप समान भव। जैसे आजकल की दुनिया में कोई वीआईपी का बच्चा होगा, तो वो अपने को वीआईपी समझेगा, लेकिन बाप से ऊंचा तो कोई नहीं है। तो हम ऐसे ऊंचे से ऊंचे बाप की संतान, ऊंची आत्माएं हैं। यह स्मृति शक्तिशाली बनाती है। ऊंचा बाप, ऊंचे हम और ऊंचा कार्य, ऐसी स्मृति में रहने वाले सदा बाप समान बन जाते हैं। सारे विश्व के आगे श्रेष्ठ और ऊंची आत्माएं आपके सिवाय कोई नहीं है, इसलिए आपका ही गायन और पूजन होता है। अच्छा, स्लोगन है, संपूर्णता के दर्पण में सूक्ष्म लगावों को चेक करो और मुक्त बनो। संपूर्णता के दर्पण में सूक्ष्म लगावों को चेक करो और मुक्त बनो। ओके जी, बहुत बड़ा होमवर्क दिया है आज का। क्या है होमवर्क? हम्म, जमा का खाता चेक करो, हर बात में जमा करो। परिस्थिति आई, जमा करने का मौका मिला। कोई क्रोध करता है तो भी जमा करने का मौका है ना, ये है जमा करने का। ओके जी।
झोल। ओम ओम शांति। तो अभी हम आज पहले अ।